दोस्तों, एक लड़की को दिल्ली के मल्टीनेशनल कंपनी से जॉब के लिए कॉल आता है और वो लड़की दिल्ली के लिए निकलती है और इंटरव्यू के लिए लाइन में खड़ी रहती है। दोस्तों, लाइन काफ़ी लंबी रहती है। उसके सर में दर्द होने लगता है। एक चाय वाला उसके पास आता है और वो एक कप चाय देता है। दोस्तों, जब वो लड़की चाय पीती है उसी वक्त वो बेहोश हो जाती है और जब उस लड़की की आँख खुलती है तो वो अपने आप को एक कोठे में पाती है। वो एकदम नंगे अवस्था में होती है। उसके साथ एक बुजुर्ग आदमी भी होता है। वो आदमी भी नंगे अवस्था में होता है और उस लड़की के साथ खेलने की कोशिश कर रहा होता है। दोस्तों, आज की जो यह कहानी है बहुत ही दर्द भरी कहानी है। आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आखिर ऐसा भी क्या हो सकता है। दोस्तों, आइए पूरी कहानी इस वीडियो में जानते हैं। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरा हौसला बढ़ता रहे। दोस्तों, मेरा नाम है Tabassum Khatun और आप सभी का Tabbu Indian Voice में स्वागत है। दोस्तों, आज की सच्ची कहानी है कोलकाता की रहने वाली रानी की। रानी एक बहुत ही पढ़ी लिखी लड़की होती है, बहुत ही स्मार्ट और इंटेलिजेंट। दोस्तों, वो एक कंपनी में जॉब कर रही होती है और उसकी सैलरी काफ़ी अच्छी खासी होती है। पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये उसकी मंथली सैलरी होती है। और दोस्तों, जो रानी होती है उसकी एक बेस्ट फ्रेंड होती है जिसका नाम होता है सना। दोस्तों, रानी और सना दोनों ही काफ़ी क्लोज होते हैं, दोनों बेस्ट फ्रेंड होते हैं और एक ही कंपनी में काम कर रहे होते हैं। दोस्तों, ऐसा कोई भी राज नहीं जो दोनों एक दूसरे का नहीं जानते थे। दोनों काफ़ी अच्छे होते हैं और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होते हैं। दोनों अपने परिवार की होनहार लड़की होती है। दोस्तों, एक दिन दोनों ऑफिस में साथ में लंच कर रहे होते हैं और उसी वक्त जो सना होती है रानी की फ्रेंड, वो रानी से कहती है कि मुझे दिल्ली से एक ऑफ़र आया है जॉब के लिए, मल्टीनेशनल कंपनी है और स्टार्टिंग में ही एक लाख रुपए सैलरी देगी और एक लाख से वो धीरे धीरे बढ़ती ही जाएगी। तो दोस्तों, इस पर जो रानी है वो कहती है वाह, ये तो बहुत ही अच्छी बात है, तुम वहाँ जा सकती हो। तो दोस्तों, इस पर सना कहती है कि नहीं यार, मैं नहीं जा सकती, मेरे घर वाले मना कर रहे हैं, घर में कुछ प्रॉब्लम है इसलिए वो नहीं जाने दे रहे हैं, ऐसा करो कि तुम चली जाओ। दोस्तों, इस पर रानी तो काफ़ी खुश होती है कि वो ऑफ़र रानी को दिया जा रहा है। दोस्तों, उस दिन जो रानी होती है वो ऑफिस से घर आती है और ये बात अपने माँ बाप को बताती है। दोस्तों, जो रानी के माँ बाप होते हैं वो तो सुनकर खुश होते हैं, फिर थोड़े घबराए हुए भी होते हैं कि जवान लड़की है और दिल्ली शहर इतना बड़ा है, वहाँ कैसे रहेगी। तो जो रानी होती है वो समझाती है अपने माँ बाप को और कहती है कि मैं कोई बेवकूफ़ लड़की नहीं हूँ, पढ़ी लिखी लड़की हूँ, मैं अच्छे से अपने आप को एडजस्ट कर सकती हूँ, वहाँ मैं वहाँ अपना ख्याल खुद रख सकती हूँ। दोस्तों जो रानी का भाई होता है वो भी मना कर रहा होता है, फिर बाद में सभी मान जाते हैं और कहते हैं ठीक है, अगर तुम्हें जाने का मन है, वो जॉब करने का मन है तो तुम जा सकती हो। दोस्तों माँ बाप के फैसले पर रानी काफ़ी खुश होती है और दूसरे दिन ही निकल जाती है दिल्ली के लिए। और दोस्तों यह बात 2019 जून महीने की है जब रानी अपने घर से निकलती है दिल्ली के लिए। दोस्तों वो दिल्ली तो पहुंच जाती है अच्छे से और वहां जाकर जहां इंटरव्यू हो रहा होता है उस जगह पहुंच जाती है। दोस्तों वहां काफ़ी लंबी लाइन लगी हुई होती है और सभी के साथ रानी भी अपने लाइन पर लगी हुई होती है। बहुत लंबी लाइन रहती है, खड़े-खड़े उसका पैर भी दुखने लगता है और सर में दर्द होने लगता है। दोस्तों तभी एक चापरासी आता है और उससे कहता है कि मैडम आप कुछ लेंगी? तो रानी कहती है कि आपको क्या पसंद है, जो पसंद है आप वही लेकर आइए मेरे लिए भी। तो दोस्तों फिर वो चपरासी कहता है नहीं मैडम आपको क्या पसंद है आप वही बोलिए, मैं कोशिश करूँगा उसे अच्छे से बनाने की। तो फिर रानी कहती है ठीक है मेरे लिए एक कप चाय लेकर आइए, पर चाय थोड़ी कड़क होनी चाहिए। तो वो चपरासी कहता है ठीक है मैडम मैं बिल्कुल वैसा ही लेकर आता हूँ। दोस्तों वो चपरासी चाय लेकर आता है और रानी को दे देता है। रानी वहाँ चाय पीती है, पर चाय पीने के पाँच मिनट बाद ही रानी बेहोश हो जाती है और लगभग बारह तेरह घंटे बाद जब रानी की आँख खुलती है तो वो अपने आप को एक कोठे में पाती है। दोस्तों एक कमरा रहता है, रानी उसमें नंगी रहती है और उसके साथ एक बुजुर्ग आदमी भी रहता है। दोस्तों रानी इस अवस्था में नहीं होती है कि वो अपने आप को समेट पाए। दोस्तों रानी की आँख खुली होती है लेकिन हाथ पैर उसका चल नहीं रहा होता है, वो सिर्फ देखती रहती है। लगभग पंद्रह लोग आते हैं और उसके साथ शारीरिक संबंध बनाकर चले जाते हैं। दोस्तों वो तो काउंट करती रहती है लेकिन इतने लोग आते हैं उसके बाद वो काउंट भी करना छोड़ देती है। दोस्तों इसी के दरमियान रानी बीच-बीच में कहती है कि कम से कम मुझे एक गिलास पानी तो दे दो, लेकिन दोस्तों जब जब वो कुछ कहती है तब तब उसे मार मिलती है, पिटाई मिलती है। दोस्तों वो भूख से एकदम बिलबिला रही होती है और फिर कहती है कि अगर मुझे कुछ नहीं देना है तो कम से कम मुझे एक चादर तो दे दो ताकि मैं अपने तन को ढक पाऊँ। लेकिन दोस्तों उसकी कोई एक नहीं सुनता है और उसे बहुत पिटाई मिलती है वहाँ। दोस्तों इसी तरह दो महीने गुजर चुके होते हैं, रानी की ज़िंदगी एकदम जहन्नुम बन चुकी होती है। दोस्तों दो महीने के बाद ही एक दिन एक नया कस्टमर जाता है रानी के पास और फिर रानी उसे कमरे में लेकर जाती है। जब वो कस्टमर रानी से बात कर रहा होता है तो उसके लैंग्वेज से रानी समझ जाती है कि ये वेस्ट बंगाल कोलकाता का है। दोस्तों जब रानी उस आदमी से बातें करने लगती है और पूछती है उसका एड्रेस, तब वो आदमी बताता है कि मैं कोलकाता का हूँ और मैं यहाँ पर काम करता हूँ।
दोस्तों, जब उस आदमी से रानी बात करती है तो उसे एक उम्मीद की किरण नज़र आती है। दोस्तों, रानी उस आदमी से कहती है कि आप मेरी एक मदद कर सकते हैं? तो वो आदमी कहता है, हाँ बताइए क्या मदद मैं कर सकता हूँ। तब जाकर रानी अपनी कहानी बताती है कि मैं इस तरह से यहाँ फंस चुकी हूँ, आप प्लीज़ मेरे भाई को कॉल कर कर बोलिए कि वो मुझे यहाँ से निकाल कर ले जाए। दोस्तों, वो आदमी कहता है कि मुझे माफ़ कीजिए, मैं ऐसा नहीं कर सकता हूँ, अगर मैं आपकी हेल्प करूँगा तो ये लोग मुझे मार डालेंगे, मुझे माफ़ कीजिए, मैं नहीं कर पाऊँगा ऐसा। और दोस्तों, फिर वो आदमी उसके साथ शारीरिक संबंध बनाता है और बनाकर चला जाता है। और दोस्तों, उस कोठे की रानी बेहद खूबसूरत और हसीन लड़की होती है। रानी की डिमांड काफ़ी ज़्यादा होती है। दोस्तों, दो दिन के बाद वो आदमी फिर से आता है उस कोठे पर और रानी के पास जाता है, क्योंकि उसे रानी ही चाहिए होती है। दोस्तों, फिर से रानी उसे कमरे में लेकर जाता है और रानी उस दिन काफ़ी रो कर गिड़गिड़ा कर कहती है कि आपसे मेरी विनती है, प्लीज़ मेरे भैया को एक बार कॉल करके बता दीजिए कि मैं यहाँ फंसी हुई हूँ, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। दोस्तों, जब रानी इतना रिक्वेस्ट करती है तो वो आदमी कहता है, ठीक है, मैं आपके भाई को ज़रूर कॉल करूँगा, आप उनका नंबर मुझे दीजिए। दोस्तों, रानी उसी वक्त अपने भाई का नंबर देती है और वो आदमी फिर रानी के साथ शारीरिक संबंध बनाता है और वहाँ से चला जाता है। दोस्तों, वो आदमी कोठे से निकलता है और अपने रूम पर जाता है और जाकर रानी के भाई को कॉल करता है। दोस्तों, कॉल करके वो बोलता है कि आपकी बहन रानी दिल्ली के GB रोड कोठे पर है, आप अपनी बहन को वहाँ से बचा लीजिए। दोस्तों, जब रानी का भाई पूछता है कि आप कौन हैं, तो वो आदमी कहता है कि मैं अपनी डिटेल्स नहीं बता सकता, बस आपसे रिक्वेस्ट है, आप अपनी बहन को बचा लीजिए। दोस्तों, जो रानी के फैमिली वाले होते हैं वो काफ़ी परेशान रहते हैं और रानी की गुमशुदगी की रिपोर्ट भी वो लोग दर्ज कराई होती है। दोस्तों, जब उसके फैमिली को यह बात की खबर लगती है कि रानी इस जगह में है तो वो लोग काफ़ी खुश होते हैं, लेकिन अपने बेटे को वहाँ भेजने से डर रहे होते हैं, कहीं रानी के साथ वो भी लापता ना हो जाए। लेकिन जो रानी का भाई होता है वो अपने माँ बाप को समझाता है कि मुझे कुछ नहीं होगा, मुझे जाने दीजिए, शायद मेरी वजह से मेरी बहन बच जाए। तो दोस्तों, जो रानी के माँ बाप होते हैं वो भेज देते हैं उसे। दोस्तों, फिर रानी का जो भाई होता है वो दिल्ली के लिए निकलता है और वो दिल्ली पहुंचकर उसी नंबर पर फ़ोन करता है जिससे कॉल आया होता है। दोस्तों, वो आदमी कॉल उठाता है और फिर रानी का भाई कहता है कि मैं दिल्ली पहुंच गया हूं, आप अपना एड्रेस दीजिए, मैं आपसे मिलना चाहता हूं। तो दोस्तों, जो वो जो आदमी होता है वो करोल बाग का एड्रेस बताता है और रानी का भाई वहां पहुंच जाता है उस आदमी के रूम पर।
दोस्तों, फिर जो वो आदमी होता है वो रानी के भाई को कहता है कि आपकी बहन जो रानी है वो दिल्ली के GB रोड एक कोठे में है और रूम नंबर सत्रह है, आप जाइए और आपकी बहन को वहाँ से बचा लीजिए। दोस्तों, जब रानी का भाई यह सुनता है तो उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाते हैं कि मेरी बहन दो महीने से किसी कोठे में है। दोस्तों, रानी का भाई उस एड्रेस पर चला जाता है और ढूंढते ढूंढते वहाँ पहुँच जाता है। जैसे ही वो कोठे में जाता है, कोठे में एक मैनेजर होती है, उसके पास जाता है और कहता है कि मुझे यहाँ पर थोड़ा वक्त बिताना है। और दोस्तों, जो रानी का भाई होता है वो वहाँ पर कस्टमर बन के जाता है। दोस्तों, जो मैनेजर होती है वो सभी लड़कियों को दिखाती है, पर रानी का भाई सभी को रिजेक्ट कर देता है। तो उसी में से एक जो आदमी होता है वो कहता है कि मैडम, जो नई लड़की आई है दो महीने पहले, उसे मिला दे क्या? तो फिर जो मैनेजर होती है वो कहती है वो अभी बिजी है और उसकी डिमांड कुछ ज़्यादा है, अगर ये रुकना चाहते हैं तो रुक सकते हैं, लेकिन पैसे ज़्यादा लगेंगे। तो दोस्तों, जो रानी का भाई होता है वो बोलता है कि मैं रुकने के लिए तैयार हूँ, पर मुझे वही चाहिए। तो कहती है वो कि ठीक है, आप वेट कीजिए। दोस्तों, उसके आधे घंटे बाद ही रानी रूम से बाहर निकलती है और रानी को जब उसका भाई देखता है तो बस देखता ही रह जाता है, उसके आंखों में आंसू भर जाते हैं। लेकिन जो उसका भाई होता है वो अपने आप को कंट्रोल किए होता है और उधर रानी भी एकदम आंख भरी हुई रहती है जैसे कि अब रो देगी। किसी तरह वो अपने आप को कंट्रोल करती है और फिर अपने भाई के साथ वो कमरे में चली जाती है। दोस्तों, रूम में जाने के बाद रानी कमरा लॉक करती है और दोनों भाई बहन गले लगकर फूट फूट कर रोने लगते हैं। दोनों अपने हाथों से मुंह को दाबे हुए होते हैं ताकि उनकी आवाज़ बाहर ना चली जाए। और दोस्तों, जब रानी का भाई रानी से पूछता है कि तुम यहाँ कैसे पहुँची, आखिर हुआ क्या था, तो दोस्तों रानी सभी कहानी बताती है कि उसके साथ क्या-क्या हुआ रहता है। और दोस्तों, दोनों भाई बहन इतनी बातें कर रहे होते हैं कि जो रानी के भाई का टाइम था वो पार हो चुका होता है और बाहर से सभी लोग आवाज़ लगा रहे होते हैं कि तुम्हारा जो टाइम है वो ख़त्म हो चुका है, अगर पाँच मिनट के अंदर तुम बाहर नहीं निकले तो तुम्हें डबल चार्ज देना पड़ेगा। तो दोस्तों, रानी का जो भाई है वो कहता है ठीक है, मैं डबल चार्ज दे दूंगा। इतना कहकर फिर अपनी बहन से बातें करता है। और दोस्तों, टाइम काफ़ी ज़्यादा हो चुका होता है और कोठे वालों को शक ना हो जाए इसलिए रानी का भाई वहाँ से निकल जाता है और रानी को इतना कहता है कि तुम टेंशन मत लो, मैं तुम्हें यहाँ से ज़रूर निकालूंगा। और फिर उसका भाई वहाँ से चला जाता है। दोस्तों, रानी का भाई वहाँ से बाहर निकलता है और एक होटल में जाता है, वहाँ जाकर एक रूम लेता है और उसी रूम में वो रात गुजारता है। दोस्तों, रात में ही रानी का भाई यही सोच रहा होता है कि आखिर मैं अपनी बहन को यहाँ से कैसे निकालूंगा, मेरे लिए तो दिल्ली एक नया शहर है, अगर मैं पुलिस को जाकर कंप्लेन करता हूँ, कहीं पुलिस वाले भी ना मिले हो उनके साथ, अगर पुलिस वाले मिले हुए होंगे तो मैं भी फंस जाऊंगा और मैं अपनी बहन को भी कभी यहाँ से निकाल नहीं पाऊंगा। अब वो बहुत ही टेंशन में आ जाता है। और दोस्तों सुबह होती है और उस दिन फिर से रानी का जो भाई है वो कोठे पर जाता है रानी के पास। दोस्तों जो रानी का भाई होता है वो रानी से कहता है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं तुम्हें यहाँ से कैसे निकालूंगा, अगर तुम्हें कोई आइडिया है तो तुम बताओ। दोस्तों इतने में रानी कहती है कि आप दिल्ली के महिला आयोग में जाइए, वहाँ के जो अभी अध्यक्ष है वो स्वाति मालीवाल है, वो हमारी मदद ज़रूर करेगी, वो ऐसी लड़कियों की मदद करती है। तो दोस्तों जो रानी का भाई होता है वो कहता है कि तुम्हें ये सब कैसे पता? तो रानी कहती है मुझे याद नहीं है, पर मैं किसी न किसी के मुंह से यह बात सुनी हूँ। दोस्तों अब एक उम्मीद की किरण जग जाती है। उसका जो भाई होता है वो उसी वक्त वहाँ से निकलता है कोठे से और चले जाता है महिला आयोग में। दोस्तों जो रानी का भाई होता है वो दिल्ली के महिला आयोग में चला जाता है। दोस्तों वहाँ पर उसे एक मेंबर मिलती है जिसका नाम होता है किरण नेगी। दोस्तों जो रानी का भाई होता है वो किरण नेगी से सारी कहानी बताता है कि कैसे करके उसकी बहन उस कोठे तक पहुंची है, वो क्या करने आई थी और उसके साथ क्या हो गया। दोस्तों किरण नेगी को यह बात हकीकत लगती है और वो कहती है कि आप यहाँ वेट कीजिए, जो यहाँ की अध्यक्ष है मैं उनसे मिलकर आपको बताती हूँ। दोस्तों तभी किरण नेगी दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष स्वाति मालीवाल को यह सारी बातें बताती है और फिर कहती है कि मैडम यह कहानी जो है बिल्कुल सच्ची है, लड़की का भाई यहाँ पे आया हुआ है, आप उससे मिलिए, वो सारी डिटेल्स आपको बताएगा। दो, दोस्तों जो किरण नेगी होती है वो उसी वक्त रानी के भाई को अंदर बुलाती है और जो स्वाति मालीवाल होती है उनसे मिलवाती है। दोस्तों जो रानी का भाई होता है वहीं पर फूट फूट कर रोने लगता है और उनसे कहता है कि मैडम प्लीज़ मेरी बहन को वहाँ से निकाल दीजिए, मेरी बहन बुरी तरह से वहाँ फंसी हुई है, वो आई थी इंटरव्यू देने के लिए और इस तरह से उस कोठे में फंस चुकी है, आपसे मेरी रिक्वेस्ट है मेरी बहन को वहाँ से निकाल दीजिए, दो महीनों से वह दरिंदों के बीच फंसी हुई है, हर रोज़ उसके साथ शोषण हो रहा है। दोस्तों उसी वक्त स्वाति मालीवाल रानी के भाई को दिलासा देती है कि तुम टेंशन मत लो, हम लोग मिलकर तुम्हारे बहन को वहाँ से ज़रूर निकालेंगे। दोस्तों उसी वक्त स्वाति मालीवाल डीसीपी मनदीप सिंह रंधावा को फ़ोन करती है और कहती है कि सर मुझे आपकी मदद की बहुत ज़रूरत है, आप प्लीज़ मेरी मदद कीजिए। तो जो डीसीपी होते हैं वो कहते हैं कि ठीक हाँ बताइए क्या प्रॉब्लम है। तो जो स्वाति मालीवाल होती है वो पूरी कहानी बताती है और फिर डीसीपी साहब कहते हैं ठीक है एक दिन करार किया जाएगा और उसी दिन हम लोग मिलकर कोठे पर जाएंगे और वहाँ रेड मारेंगे।
और दोस्तों, वो लोग मिलकर एक डेट निश्चित करते हैं और वो डेट होता है 9 अगस्त 2019 का। और इधर रानी के भाई को कहा जाता है कि उस दिन तुम कोठे पर जाना और अपने बहन के साथ कमरे में रहना। तुम जब कमरे में रहोगे, जब तक हम लोग वहाँ ना पहुँचे, रेड ना मारे, तब तक तुम कमरे से मत निकलना। जिस तरह से वो लोग कहते हैं रानी का भाई वैसा ही रूल फॉलो करता है और उस दिन वो कोठे पर जाता है अपने बहन के कमरे में। दोस्तों, जब रानी का भाई उस कमरे में जाता है, अंदर पंद्रह मिनट हुआ ही रहता है, तभी सारे टीम पहुंचते हैं, वहां रेड मारने लगते हैं और फिर उस कमरे में जाता है जहां रानी और उसका भाई होता है, दोनों को बाहर निकालता है और फिर सब बाहर आ जाते हैं। और दोस्तों, जो कोठे की मैनेजर होती है उसे उसी वक्त अरेस्ट किया जाता है, क्योंकि जो इस तरह से लड़कियों का शोषण कर रहे हैं ये जायज़ नहीं है, ये कानून के खिलाफ है और उसी वक्त उसे अरेस्ट करके उसे थाने ले जाया जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से जो रानी होती है उस कोठे के चंगुल से बाहर निकल पाती है। और दोस्तों, जब रानी कोठे से बाहर निकलती है तो ये न्यूज़ पूरे राज्य में फैल जाती है, सभी न्यूज़ चैनल, सभी न्यूज़पेपर में छप जाती है। और इस न्यूज़ में किरण नेगी, मनदीप सिंह रंधावा और स्वाति मालीवाल की काफ़ी तारीफ़ होती है, जमके उन लोगों की तारीफ़ की जाती है कि उन लोगों की वजह से एक लड़की कोठे से बाहर निकल पाई। तो दोस्तों, ये रही पूरी कहानी आप लोगों के सामने। आप लोगों को यह कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और हाँ, थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, मेरा मकसद किसी की भी भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, बस समाज में जागरूकता पैदा करना है ताकि आप अपना और अपने फैमिली का ख्याल रख सकें। फिर मिलेंगे ऐसी ही एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।